इस वीडियो में हम यूज कंटेक्स्ट के बारे में देखने वाले हैं और अगर आपको दूसरी वीडियो देखने हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो My name is Anush Singhla and I would like to teach everybody web development and want to make the life easy for the web developer and guys अगर अब भी तक आपने मेरा चैनल सिस्क्राइब नहीं किया है so please subscribe कर लीजिए for more videos thanks all so let's start so for use context hook मैंने कुछ pointers note down किये so that कि आपका इससे क्या होगा इससे आपका easy जाएगा use context hook को समझने में so पहले हमको use context hook से पहले ये समझने है कि react context hook क्या होता है umas are call eo direct context hook में क्या होते है कि जैसे हमको पहले क्या करतना होता ना पहले हमको props को manually pass करना होता है जैसे हमारे आप से e app seller चाल्ड लग स्व्पर उसके उत्रों है इसकर करना मड़ता है तो हमको क्याना मड़ता हिता है manually pass करना पड़ता था जैसे props होगा या फिर उसको चाइल्ड को पास करो फिर उसके चाइल्ड को पास करो तो इसको बोलते हैं प्रॉप्स ड्रेली इस चीज को अवोईड करने के लिए रियक्ट के लिए रियक्ट के लिए रियक्ट कंटेक्स्ट लेकिया है हम क्या करेंगे रियक्ट कंटेक्स्ट में रियक्ट क create करना पड़ता है और वो context हमको दो values देता है provider and consumer. provider हमको क्या provide करता है ? provider जो भी हम उसके अंदर value pass करेंगे, जो भी हम उसको value देंगे वो child children और grand children को लेबल करवा देगा और consumer क्या करता है ? अब हमने value तो दे दिया है, अब उसको उसमें क्या होता था था, थोड़ा easy नहीं रहता था या फिर जैसे हमको 2-3 consumer, like 2-3 context से value get करने हैं, तो easy to write नहीं था, तो उसके लिए huge hook, huge context hook लेका है react, तो उसमें बहुत easy है जिसमें, तो देखने कमने दो क्रफेर किए तो यह तो आप उसको करोगे और उस भीहाब आप stalk up प्राक्रगल के लिए पर सकते हूं अब हम ज्मार कैसे यूज करेंगे उसके लिए मेरको अगें कॉंप़नेंट बनाने बड़ेंगे मेरे को तो अभी मैं पहला component बनाऊगा, huge context hook यह जिस component नहीं मैं, आप यहां पर कुछ भी दे सकते हों मैं क्या कर रहा हूं, मैं mostly try कर रहा हूं component का नहीं वैसा दूँ ताकि जब आप मेरा code देखो तो आपको easy जाए समझने में function and name, यह component का name हो गया फिर अभी हम क्या करेंगे, एक context बना लेंगे, तो context के लिए हमको क्या करना बड़ेगा यूजर कंटेक्स्ट और उसको क्या से करेंगे, create context एक react ने provide को रखा है, यह क्या करता है इसमें, initial value जो, अब हमको सबसे पहले हम सबसे पहले हमको क्या करना बड़ेगा, एक interface बनाना बड़ेगा, कि हमारा किस type का किस type का है हमारा, जो भी हमारा context रहेगा, किस type का रहेगा जैसे हमारा, हम यूजर, यूजर डिटेल दिलवाएंगे ठीक है context, तो इसमें name रहेगा, string type का, और row number रहेगा, वो रहेगा, number type का और और null, कुछ भी कुछ भी ना हूँ, और फिर अब काम करेंगे, default value रहेगा, इसको बोलता है, initial value name रहेगा, and row number रहेगा, अब यह हमारा context किस type का, हम को यह बताना पड़ेगा जो, और इसमें, initial value रहेगा, अब हम एक object भी बना लेते हैं, user, अब हम क्या करेंगे, इसको use करेंगे, user, hope, आपको समझ आ रहा होगा, और guys, अगर आपको कुछ भी समझना है, please मेरे को बता देना, comments कर देना, तो मैं next video में उससी जोंको improve करने के try करूँगा, अब मैं क्या करूँगा, अब हमने context create कर लिया था, right, अब इसको provider, provider, provider मैंने आपको पता देना, provider से हम उसको value को provide करते हैं, ताकि उस child component उसको use कर सकें, तो फिर हमारा क्या है, user context है हमारा provider, provider, और provider का accept करता है value, value का हमारी user details, ठीक है, user details में जो भी हो जाएगा वो उसके child को मिल जाएगा, और इसके लिए अब इसके अंदर जो भी components, हम एड़ करेंगे तो वो उसको accept हो जाएगा, अब जैसे मैं एक button भी बना लिता हूँ, ताकि value को update करने के लिए means वो भी update हो जाएगी, जिस्ट मैंने क्या किया है name को update करा दिया, अब मैं क्या करूँगा, अब on click पे, on click पे इसको update कर दूँगा, मैं इसमें value provide करेंगे, update name में जैसे मैं provide कर देता हूँ अनुजवर, जैसे मैं update वन पे click करूँगा तो यह value change हो जाएगी, यूजर detail के और उसके child component में जो भी updated value भी बनाता हूँ, तो उसका नाम रखते हैं display name, and उसका नाम रहेगा मेरा, export, play name, अब हमने last time क्या कहा था, provider बनाया था, provider में value accept की थी और context बनाया था, अब हम उसको context को यहाँ पर use कर लेंगे with the help of, with the help of use context hook, तो हमारा user context hook है, अब हमारे क्या context है, user context hook, inbuilt hook है, और user context जो हमने create किया था, यहाँ पर अब context में value आगया, बसको हम UI पर just show कर देंगे, user name, context value dot name, अब इसको हम just UI यूज़ कर लेंगे, कहले वाले को मैं comment कर लेता हम, अब UI पर देखते हैं, क्यासे दिखे हैं अब date name हो रहा है, ओ sorry मैंने यह function, यह component इसके child में use तो गया भी नहीं ना, देखो name access होने लगा, child component में easy, and update करूँगा तो update भी होने लगा, बहुत easy है, अब display name हो गया जी ठीक है, एक component में use कर ले, अब मैं जैसे suppose एक और component बनाता हूँ, जो की row number रहेगा मेरा, जैस मेरे को rename करना पड़ेगा, display, case to display, roll number, and, यहाँ पर हम कहें करें, display roll number, और यहाँ पर हम कर देंगे, roll number, और आप यहाँ पर देख रहे हो, power of react type script, अब मैं dot कर रहा हूँ तो, हमने बता रहे है किस type का मेरा context है, context हमने user context का है, तो जो भी हम यहाँ पर available कराएंगे, यहाँ पर हो जाएंगे, like dot से जो भी हमारे context में, वो यहाँ पर हमको मिल जाएगा, और यहाँ पर आजाएगा, roll number, adjust हमको अब इसको, child में यहाँ पर provide कर देख, पहले में default value अनूज है, और 7 अगर मैं update करोंगा तो अनूज बन हो जाएगा, क्योंके मैंने अनूजवन दे रख है, अगर, suppose मेरा यह display roll number है, इसके भी आगे child होते है, suppose इसमें भी मैं एक फूर child बना लेता हूँ, उसमें भी मैं context को use कर सकता हूँ, means, जो भी इस provider के child रहेगा, जो भी इस provider का child होगा, उसके अंदर यह context अवलेबल हो जाएगा, जो हमने create किया है, यह context, और उस context में जो भी value हम provide करेंगे, वो हमको अवलेबल हो जाएगा, तो आप देख रहे हो, means, अब हमको यहाँ पर props नहीं पास करने पड़े, नहीं तो हमको कह करना बड़ता है, जैसे मेरे को suppose यह username पास करना था, तो मेरे को यहाँ पर props के through उसको value को पास करना था, अब हमको requirement नहीं है, इस चीज की, तो बहुत powerful है hooks, and use context हो बहुत use होता है, इवन हम इसका जैसे हमारे कुछ small application होती है, हमको redux use करने की requirement है, use reducer plus use context के through हम इसको use कर सकते है, state manage कर सकते है, for all application for global level पे, वह मैं next video में आपको बताने वाला हूँ, use reducer के बारे में, use reducer, इस hook के बारे में बताने वाला हूँ, उसके बाद use context plus use reducer को हम देखने वाले हैं कि कैसे हम redux को avoid कर सकते हैं और use reducer को ही use करें, next में तो मैं यह बताने वाला हूँ, use reducer के बारे में, उससे next video में मैं बताने वाले, use reducer plus use context के बारे में, ठीक है, okay, and, yeah, and again guys, मैं, जितना भी मेरा code मैं इस, जो github project पे डाल रहा हूँ, react course करके आया है मेरा, और आप description में भी आपको यह मिल जाएगा link, और आप यहां पर आप सभी, सभी components, सभी codes मेरा देख सकते हूँ, जैसे last time पे मैंने, use previous करके hook बनाई थी custom hook, और इसे previous वीडियो पे मैंने बताय था, okay, तो आपको कोई भी doubt हो, या फिर आपको कुछ पूछना हो तो मेरे को please comment कर ले न, thanks all, thanks all for watching, bye bye.